नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आपके अपने यूट्यूब चैनल शिक्षक भर्ती के चैनल दोस्तों, राष्ट्रहित में चैनल jaiswal coaching center पे स्वागत अभिनंदन करता हूं दोस्तों। आप, मैं आपके साथ jaiswal sir. दोस्तों बात करेंगे bal vikas practice set number 10 की। दोस्तों आज का जो वीडियो होगा दोस्तों, दिल से बता रहा हूँ, बहुत ही मेहनत से तैयार हुआ है और इतना लाजवाब होगा, हो सकता है लाइफ में ऐसा प्रैक्टिस सेट आपने देखा नहीं होगा दोस्तों। दिल से बोल रहा हूँ, तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, सपोर्ट कीजिएगा और सिलेक्शन पाने के लिए, बेहतर तैयारी के लिए दोस्तों ये 30 प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। यानी या, या आपने ये वीडियो देख लिया तो आपके 20 नंबर, 15 से 20 नंबर आपको ऑलरेडी तैयार हो जाएंगे इससे रिलेटेड। तो गोल्डन वीडियो, गोल्डन चांस है आपके लिए। तो कौन-कौन गोल्डन चांस को यह आपको एब्जॉर्ब करना चाहता है, एक्सेप्ट करना चाहता है, नीचे जाके कमेंट बॉक्स में hashtag I do it, I can do it, crack M P T T या टी टी एग्जाम आपको कमेंट करना है और एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसका पिछले प्रैक्टिस सेट देखना चाहते हैं तो आई बटन पे इस वीडियो को देखने के बाद आपको लिंक मिलेगा, आप लोग देख सकते हैं। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। यह प्रश्न पिछले प्रैक्टिस सेट में बताया था, लेकिन इससे एक्स्ट्रा नॉलेज आपको बताने वाले हैं। प्रश्न है, विकृत लिखावट के साथ लिखने की क्षमता में कमी जो है निम्नलिखित में से किसका एक लक्षण है? जो विकृत लिखावट होती है उसके साथ लिखने की क्षमता में कमी जो है निम्नलिखित में से किसका एक लक्षण है? तो सभी लोग जानते हैं लिखावट संबंधी जो आती है, विकृत लिखावट आती है, गलत लिखावट आती है तो आपका डिस्ग्राफिया होता है। डी ऑप्शन सही होगा। लेकिन इससे रिलेटेड यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। डिसलेक्सिया क्या होता है? पढ़ने संबंधी विकार को डिसलेक्सिया बोलते हैं, बहुत ज़्यादा आता है, ठीक है। और डिस्ग्राफिया, ये दो क्वेश्चन दोस्तों हर एक टीटी एग्जाम में 80% इन्हीं से रिलेटेड प्रश्न आते हैं। तो डिसलेक्सिया पढ़ने संबंधी विकार को बोलते हैं, लेखन संबंधी विकार को डिस्ग्राफिया बोलते हैं। डिस्कैलकुलिया जो हो गया, आगे प्रश्न भी करेंगे थोड़ा है, हर एक प्रश्न पूरे 30 प्रश्न करेंगे, इसको थोड़ा डिटेल से जान लेते हैं क्योंकि यहाँ से एक दो प्रश्न आना कन्फर्म है दोस्तों। गणितीय कौशल संबंधी जो विकार होता है उसे डिस्कैलकुलिया बोलते हैं। वाक संबंधी यानी बोलने संबंधी जो होता है डिस्फेसिया बोलते हैं। लेखन एवं चित्रांकन संबंधी को डिस्प्रेक्सिया बोलते हैं, ठीक है। अगर डिस्प्रेक्सिया आता है, लेखन और चित्रांकन संबंधी आपका डिस्प्रेक्सिया होगा, ठीक है दोस्तों। और आपका, आपका जो होता है वर्तनी संबंधी जो विकार होता है उसको डिसआर्थोग्राफिया बोलते हैं। और श्रवण संबंधी विकार को ऑडिटरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर बोलते हैं। ऑडिटरी यानी ऑडियो से संबंधित है तो श्रवण से संबंधित, श्रवण से संबंधित हो जाएगा, सुनने से संबंधित हो जाएगा। और दृश्य प्रत्य-, प्रत्यक्षण क्षमता संबंधी विकार को क्या बोलते हैं? विजुअल परसेप्शन डिसऑर्डर बोलते हैं, ठीक है। और नौवां आपका यह है इंद्रिय समन्वय क्षमता संबंधी विकार को sensory integration of processing disorder बोलते हैं। और दसवां जो है आपका ऑर्गेनाइज, संगठनात्मक पठन संबंधी विकार। संगठनात्मक जो पठन संबंधी विकार होता है उसको डिसलेक्सिया बोलते हैं, यानी कि ऑर्गेनाइजेशनल लर्निंग डिसऑर्डर बोलते हैं। तो ये 10 महत्वपूर्ण आपके विकार हैं भाषा संबंधित, बहुत ही महत्वपूर्ण थे। I hope आप लोगों ने अच्छे तरीके से पढ़ा समझा। दूसरा प्रश्न देखते हैं। किसी बुद्धि में 12 वर्ष के बालकों के लिए निर्धारित औसत मान 75 है। एक वर्ष के बालक का इस परीक्षा में औसत मान 75 है तो उसकी मानसिक आयु क्या होगी? भैया सर चकरा गया। अभी तक ये प्रश्न आता था एक ही, एक ही में दो प्रश्न आ गए। अब आप लोग कैसे सॉल्व करेंगे? कंपटीशन एकदम सिलेक्शन वाली तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे सिलेक्शन सर्वोपरि है। तो चलिए इस प्रश्न को सॉल्व करते हैं। देखिए सभी लोग जानते हैं I Q बराबर क्या होता है, एम ए ऑफ सी ए, मानसिक आयु बटे जो आपका करंट एज है मल्टीप्लिकेशन 100 होता है। मानसिक आयु और मल्टीप्लिकेशन 100 कर देंगे और सी ए के साथ 75 के साथ गुणा कर देंगे, यानी कि एम ए गुणे 100 बराबर सी ए कितना है 12 और गुणे 75 कर देंगे। ये आपका 100 यहाँ पे नीचे आ जाएगा। अब देखिए वैल्यू कितनी आ गई, पच्चीस तेई पचहत्तर, पच्चीस चौको सौ, चार एकम चार, चार तेई बारह, तीन त्रिकाई नौ आया। इसका कितना आ गया भैया, हमने 9 निकाल लिया। अब आपने ये 9 निकाल लिया। अब आपको क्या पूछ रहा है दूसरा, देखिए एक वर्ष के बालक जो है इस परीक्षा में औसत मान 75 है तो उसकी मानसिक आयु क्या होगी। यहाँ पे भी यहाँ वही निकालना है। तो एम ए गुणे हंड्रेड होता है, बराबर क्या करेंगे दोस्तों, बराबर क्या करेंगे, बराबर एक गुणे पचहत्तर कर लेंगे, ये हंड्रेड नीचे जाएगा। अब यहाँ पे क्या करेंगे, पच्चीस तेई पचहत्तर, पच्चीस चौको सौ, यानी तीन बटे चार आ गया। इसका मान तीन बटे चार आया है, आया है आप लोगों ध्यानपूर्वक देखेंगे, तीन बटे चार आया है ना, और हमारा जो मान आया था वह कितना आया था, वहाँ पर नौ निकल के आया था। ठीक है, तो इस संख्या को हम क्या करेंगे, इस संख्या को हम क्या करेंगे, चार बटे तीन में लिखेंगे और मल्टीप्लिकेशन नौ कर देंगे। तीन एक कम तीन, तीन तिकाई नौ, चार तीन कितना हुआ बारह, आपका तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, I hope आप लोगों ने अच्छे तरीके से समझ पाया होगा। धन्यवाद दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन वाइगोत्स्की द्वारा दिया गया है? बच्चे असंगतता से चिंतन करते हैं, बच्चे अलग क्षेत्रों में सोचते हैं, संस्कृति और भाषा बच्चे के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, भावनाएं व्यक्ति के दूसरे व्यक्ति में अलग होती हैं। तो दोस्तों ऐसा कथन जो वाइगोत्स्की द्वारा दिया गया था वह कथन आपका हो जाएगा संस्कृति और भाषा बच्चे के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। दोस्तों वाइगोत्स्की के अनुसार जो है, जो भाषा होती है, वाइगोत्स्की के अनुसार भाषा जो है, भाषा से क्या होता है, बच्चे का मानसिक विकास होता है। भाषा से बच्चे का मानसिक विकास होता है और संस्कृत से क्या होता है, संस्कृत से बच्चे का संज्ञानात्मक विकास होता है। नोट कर लेंगे, ये सभी वाइगोत्स्की के अनुसार है। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो को लाइक करने के लिए। अगला प्रश्न देख लेते हैं।
बिने साइमन बुद्धि परीक्षण को संशोधन करने वाले कौन हैं? आपके बिने और साइमन एक जो बुद्धि परीक्षण है उसको संशोधन करने वाले आपके टर्मन हैं, ड्राइवर हैं, मन है या डीवी हैं। नीचे कमेंट बॉक्स में आज बता देना है 30 में से आप लोग कितना स्कोर कर रहे हैं और कौन कर रहा है भैया टॉप रैंक हासिल। I can do it, I do it. नीचे जाके कमेंट बॉक्स में हैशटैग आपको कमेंट करना है। तो बिने साइमन बुद्धि परीक्षण को संशोधन करने वाले मेरे प्यारे मित्र कौन है? तो वह कोई और नहीं, आपके टर्मन है। कैसे देखिए दोस्तों, मैं आपको डिटेल के साथ लेकर आया हूं। अमेरिका में बिने साइमन परीक्षण का प्रचार जो है गोहार्ड ने किया था। ठीक है, ये आ गया कि बिने साइमन परीक्षण का अमेरिका में यूएसए में प्रचार किसने किया था? तो गोहार्ड ने किया था। और टर्मन ने मैरिल के साथ मिलकर एक संशोधन किया जिसका नाम न्यू स्टैनफोर्ड रिवीजन रखा गया। ठीक है, और इंग्लैंड में इस बुद्धि का परीक्षण जो है सर सिरिल बर्ट ने संशोधन किया जो लंदन रिवीजन कहा जाता है। तो लंदन रिवीजन द्वारा जो कहलाता है किसके द्वारा किया गया? इंग्लैंड में इस बुद्धि का परीक्षण जो है सीरियल बर्ट ने संशोधित किया था लंदन रिवीजन को। और आपका जो इस संशोधन में 3 से लेकर 16 वर्ष की आयु वाले बालकों के लिए कुल 65 प्रश्न हैं। तो ये पूरा डिटेल के साथ था। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। बेहतरीन लाजवाब प्रश्न है, देखिएगा इस प्रश्न को समझिएगा ध्यानपूर्वक कि राम ने हाथ से खाना खाना सीखा जब उसे सब्जी के साथ चपाती दी जाती है। राम ने हाथ से खाना, यानी कोई बच्चा है, जब बच्चा हाथ से खाना सीख जाता है, ठीक है, अपने हाथ से, तो उसे सब्जी के साथ चपाती दी जाती है, यानी रोटी दी जाती है। तो उस तो उसके साथ चपाती का एक टुकड़ा तोड़कर खाना शुरू करता है। कौन? राम शुरू करता है। तो हम कह सकते हैं कि स्कीमा के अंतर्गत खा रहा है। तो राम जो है किस स्कीमा के अंतर्गत खा रहा है? प्रारंभिक स्कीमा के अंतर्गत, समायोजित स्कीमा के अंतर्गत, आत्मसात स्कीमा के अंतर्गत या आपका विनियोजित स्कीमा के अंतर्गत। तो कोई भी बालक जो है जब स्वयं अपने से खाना खाना सीख जाता है, वो जैसे आदमी दूसरा कोई करता है ना कि एक टुकड़ा, जैसे हम और आप लोग वयस्क लोग करते हैं, एक टुकड़ा सब्जी में डालते हैं फिर खाना शुरू करते हैं, वैसे ही राम एक बालक कर रहा है, जब वह खाना सीख जाता है तो यह किस स्कीमा के अंतर्गत खा रहा है दोस्तों? तो यह आपका आत्मसात कहलाएगा। ठीक है, आत्मसात स्कीमा के अंतर्गत खा रहा है, तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सन 1860 में किसने यह सिद्ध किया कि व्यक्तियों में उच्च बौद्धिक योग्यताओं उनके वंशानुक्रम का परिणाम होती हैं? मेरे प्यारे मित्र एक बार दिल से कमेंट करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम है। प्रश्न है, सन 1860 में किसने यह सिद्ध किया कि व्यक्तियों में उच्च बौद्धिक योग्यताएं उनके वंशानुक्रम, वंशानुक्रम का परिणाम होती है? गाल्टन ने, टायलर ने, युंग ने या आपके डीवी ने? तो सन 1860 में सिद्ध करने वाले कि व्यक्तियों में उच्च बौद्धिक योग्यताएं उनके वंशानुक्रम का परिणाम होती हैं, आपके गाल्टन है दोस्तों। ठीक है, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न दिया गया है कि जब वयस्क सहयोग से सामंजस्य कर लेते हैं, जब वयस्क हो जाते हैं तो वह सहयोग से क्या कर लेते हैं, सामंजस्य कर लेते हैं, तो वे जो है बच्चे के वर्तमान स्तर के प्रदर्शन को संभावित क्षमता के स्तर के प्रदर्शन की तरफ प्रगति क्रम को सुगम बनाते हैं, इसे क्या कहा जाता है? सहगामी अधिगम, सहयोगात्मक शिक्षण, समीपस्थ विकास या ठीक है मंचान, मंचान सिद्धांत या सहयोग देना, क्या होगा? राइट ऑप्शन आ चुका है दोस्तों, राइट ऑप्शन आ चुका है कि जब कोई वयस्क जो है सहयोग से सामंजस्य कर लेता है और तब वे बच्चे के वर्तमान स्तर के प्रदर्शन को संभावित क्षमता के स्तर के प्रदर्शन की तरफ प्रगति क्रम को सुगम बनाते हैं, इसे आप या मंचान सिद्धांत या सहयोग देना कह, कह सकते हैं। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देख लेते हैं। बुद्धि पहचानने तथा सीखने की शक्ति है, यह किसने कहा था? बुद्धि पहचानने तथा सीखने की शक्ति है किसने कहा था? तो भैया गाल्टन ने कहा था। दो परिभाषाएं पूछी जाती है। पहला है कि बुद्धि जीवन की नवीन समस्याओं के समायोजन की समान योग्यता है, किसने कहा था? तो स्टर्न ने कहा था। बुद्धि जीवन की नवीन समस्याओं में समायोजन की सामान्य योग्यता है। यहाँ के सावर्ण की बार बार यहाँ की क्या हो रही है, प्रवृत्ति हो रही है। स्टर्न में भी सावर्ण है, तो आप लोग एक लॉजिकल पॉइंट भी नोट कर सकते हैं, लॉजिकल वर्ण नोट कर सकते हैं। और बुद्धि पहचानने तथा सीखने की शक्ति है किसने कहा? तो गाल्टन के अनुसार है, सभी लोग नोट कर लेंगे। अगला प्रश्न आ चुका है मेरे प्यारे मित्र। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस प्रश्न का मिलान जो है उनके विशिष्ट क्षेत्र के साथ सही ढंग से किया गया है। देखते हैं, क्या गणित की उपलब्धियों के आधार पर आप अपने छात्रों को वर्गीकृत कर सकते हैं, यह आकलन या मूल्यांकन होगा। कल रात क्रिकेट मैच के प्रसारण में निर्णायक बिंदु क्या था, यह क्या होगा, रचनात्मकता कहलाएगा। जड़ी बूटियों का उपयोग करके चिकन पकाने के लिए एक नई पाक विधि है, यह एक अनुप्रयोग कहलाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी देखिएगा कि दिए गए मापकों में कौन सा मापक जो है आपको उत्तम परिणाम पाने में सहायता कर सकता है, इसका निर्धारण कीजिए विश्लेषण। तो देखिए दोस्तों, देखिए इन प्रश्नों में से जो प्रश्न का मिलान उनके विशिष्ट क्षेत्र के साथ सही ढंग से किया गया है वह आपका क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन। कि दिए गए मापकों में कौन सा मापक आपको उत्तम परिणाम पाने में सहायता कर सकता है, इसका निर्धारण कीजिए विश्लेषण। तो यहाँ पर डी ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, क्या पूछा जा रहा है, अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, सभी लोग नोट कर लेंगे। अगला प्रश्न क्या दिया गया है, प्रश्न है कि बुद्धि जो है त्रिआयामी सिद्धांत किसने दिया था? बुद्धि का त्रिआयामी जो सिद्धांत है देने वाले आपके कौन हैं? थर्स्टन है, गिलफोर्ड है, थॉर्नडाइक हैं या आपके स्पीयरमैन हैं। तो बुद्धि के दोस्तों त्रिआयामी सिद्धांत देने वाले सभी लोग जानते हैं स्पीयरमैन। बुद्धि के द्वियामी, ठीक है, बुद्ध के क्या है, द्विकारक और त्रिकारक के दोनों सिद्धांत देने वाले आपके स्पेरमैन हैं। बुद्धि, बुद्धि के बहुत बहुकारक आणविक कारक देने वाले आपके थॉर्नडाइक हैं और एक कारक बिने, टर्मन और ईस्टन है। सभी लोग नोट कर लेंगे। बहु, देखिए बहुबुद्धि कारक को या बहुकारक को क्या कहते हैं, बहुत कारक के नाम से जानते हैं, आणविक कारक के नाम से जानते हैं और इनका सभी लोग जानते हैं, इनका प्रयोग करने वाले सिद्धांत देने वाले आपके थॉर्नडाइक हैं। अगला प्रश्न आ चुका है दोस्तों, हर एक प्रश्न सिलेक्शन, सेलेक्टेड प्रश्न है, आपके कंसेप्ट एग्जाम पैटर्न पर है। दोस्तों किसको छोड़कर अधिगम अक्षमता निम्नलिखित में से सभी कारणों से हो सकता है? किसको छोड़कर? मस्तिष्क रोग यानी सेटेबल को छोड़कर, भावात्मक अशांति को छोड़कर, व्यवहार अशांति को छोड़कर या सांस्कृतिक कारक को छोड़कर। आपको पता सिलेक्शन के लिए CDP चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागॉजी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, पेडागॉजी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, तो प्रैक्टिस सेट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो किसको छोड़कर अधिगम अक्षमता जो है निम्नलिखित में से सभी के कारणों से हो सकता है दोस्तों? देखिए सभी लोग जानते हैं सांस्कृतिक कारक को छोड़कर मस्तिष्क रोग, भावात्मक रोग, व्यवहार अशांति, ये अधिगम अक्षमता जो है निम्नलिखित में से सभी के कारणों से हो सकता है, ठीक है, अधिगम अक्षमता से। लेकिन सांस्कृतिक कारक जो है यह अधिगम अक्षमता से नहीं हो सकता, ठीक है दोस्तों। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, ठीक है, बारहवां प्रश्न आपका क्या कह रहा है, स्क्रीन पर है कि सामान्य बुद्धि बालक प्रायः किस अवस्था में बोलना सीख जाता है। ठीक है, जो सामान्य बुद्धि होती है, ठीक है, सामान्य बुद्धि से बालक प्रायः किस अवस्था में बोलना सीख जाता है? जब बालक ग्यारह माह का होता है, जब बालक सोलह माह का होता है, जब बालक चौंतीस माह का होता है, ये जब बालक पन, चौ, इक्यावन माह का होता है, फिफ्टी वन मंथ, ठीक है। तो सामान्य बुद्धि बालक प्रायः किस अवस्था में बोलना सीख जाता है? तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन ग्यारह माह होगा, ठीक है। बच्चा एक वर्ष का नहीं हो पाता है या होने वाला होता है कि वह समान बुद्धि बालक से क्या है बोलना बालक सीख जाता है, आपका ग्यारह माह हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, मानव विकास कई क्षेत्रों में बांटा गया है। जैसे आप जानते हैं मानव विकास को कई क्षेत्रों में बांटा गया है, जैसे शारीरिक, संज्ञानात्मक, भावात्मक, सामाजिक, भावात्मक, संज्ञानात्मक, आध्यात्मिक, सामाजिक, मनोवैज्ञानिक, मनोवैज्ञानिक, संज्ञानात्मक, भावात्मक, शारीरिक या शारीरिक, आध्यात्मिक, संज्ञानात्मक या सामाजिक। आपको सही बताना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, जैसे यानी कि फॉर एग्जाम्पल मानव विकास को कई क्षेत्र में बांटा गया है, जैसे आपका मनोवैज्ञानिक, संज्ञानात्मक, भावात्मक और अंतिम में आपका शारीरिक आता है। तो आपका सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बाल्यावस्था में मस्तिष्क का विकास हो जाता है। जब कोई बाल्यावस्था की बात कर रहे हैं तो बाल्यावस्था में बच्चों का मस्तिष्क का विकास कितने प्रतिशत हो जाता है? साठ प्रतिशत, अस्सी प्रतिशत, नब्बे प्रतिशत या पचास प्रतिशत। तो दोस्तों जब बालक की आयु बाल्यावस्था होती है तो बाल्यावस्था में बालक क्या होता है, लगभग नब्बे प्रतिशत जो है उसके मस्तिष्क का विकास बाल्यावस्था में बालक की हो जाता है। तो राइट ऑप्शन सी के साथ जाएगा।
अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है दोस्तों। प्रश्न है कि स्कूल आधारित मूल्यांकन निम्नलिखित में से किसके लिए प्रारंभ किया गया है? जो स्कूल आधारित मूल्यांकन होता है वह किसके लिए प्रारंभ किया गया है? देश में विद्यालय शिक्षा संगठन बोर्ड की सत्ता विकेंद्रीकरण करने के लिए, सभी छात्रों के समग्र विकास को निश्चित करने के लिए, शिक्षकों को छात्रों की प्रगति की बेहतर व्याख्या के लिए, या सभी गतिविधियों को नियंत्रण रिकॉर्ड रखने के लिए, या अन्य स्कूलों के साथ प्रतिस्पर्धा को उत्कृष्टता प्राप्त के स्कूलों को प्रोत्साहित करने के लिए। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों? स्कूल आधारित मूल्यांकन जो है निम्नलिखित में से किसके लिए प्रारंभ किया गया था? तो सभी छात्रों के समग्र विकास को निश्चित करने के लिए स्कूल आधारित मूल्यांकन प्रारंभ किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, यदि छात्र अधिकांश कार्य स्वयं के हाथों से करेगा तो छात्र में शारीरिक शक्ति बढ़ेगी, छात्र में मानसिक शक्ति बढ़ेगी, छात्र में परिश्रम करने की भावना जागृत होगी, या छात्र में आत्मनिर्भरता जो है पैदा होती है। तो यदि छात्र अधिकांश कार्य स्वयं के हाथों से करते हैं तो छात्रों में क्या होता है दोस्तों? परिश्रम करने की जो भावना है वो तो बढ़ती है, लेकिन आत्मनिर्भरता पैदा होती है बच्चे में। यदि छात्र कोई भी, आप लोग अगर स्वयं से कार्य कर रहे हैं, ठीक है, अगर आपने स्वयं से नोट्स बना रहे हैं, लिख रहे हैं, ये सारे वीडियोज क्वेश्चन को अच्छे तरीके से समझ रहे हैं, फिर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। जब आपका सिलेक्शन होता है तो क्या होता है, आत्मनिर्भरता आप में पैदा होती है, ठीक है। तो यदि कोई छात्र अधिकांश कार्य स्वयं के हाथों से करता है तो सभी लोग जानते हैं उसमें आत्मनिर्भरता की पैदा होती है, उस बच्चे में आत्मनिर्भरता आती है, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि एक शिक्षक की कक्षा में कुछ शारीरिक रूप से विकलांग बच्चे हैं। एक आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिका हैं, आप लोगों की नियुक्त हो गई, तो आपके कक्षा में कुछ शारीरिक रूप से विकलांग बच्चे हैं, तो इनमें से कौन सा कथन उन्हें कहने के लिए उपयुक्त होगा? कि व्हील चेयर पर बैठने वाले बच्चे हॉल में जाने के लिए अपने साथियों की मदद ले सकते हैं, मोहन कक्षा में बैठ बैठा रहा है और अन्य बच्चे मैदान में जाकर खेलें। यानी मोहन विकलांग होगा इसलिए उसको बोल रहे हैं कि आप कक्षा में बैठिए, बाकी अन्य बच्चे जाके मैदान में जाकर खेलें। या मोहन आप अपनी बैसाखी का उपयोग खेल के मैदान में जाने के लिए क्यों नहीं करते हैं? या आप बोलेंगे कि पोलियोग्रस्त बच्चे अब एक गीत पेश करेंगे। तो राइट ऑप्शन क्या होगा दोस्तों? एक शिक्षक होने के नाते कक्षा में जो बच्चे कुछ शारीरिक रूप से विकलांग बच्चे हैं तो कौन सा कथन वहाँ पे सही हो जाएगा? वह कथन यही सही होगा दोस्तों। क्या होगा कि मोहन आप अपनी बैसाखी का उपयोग खेल के मैदान में जाने के लिए क्यों नहीं करते हैं? ठीक है, राइट ऑप्शन यहाँ पर सी होगा। अपने अपने आपके जो भी ओपिनियन हो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि ए बी सी डी में कौन सा ऑप्शन आपके लिए सही होगा।
अगला प्रश्न देख लेते हैं, स्टर्न के अनुसार खेल क्या है? आपके जो मनोवैज्ञानिक स्टर्न है इनके अनुसार खेल क्या है? खेल एक जन्मजात प्रवृत्ति है, खेल कार्य में एक प्रकार का मनोरंजन है, खेल वह है जो हम करते हैं, यह खेल एक ऐच्छिक या आत्मनियंत्रित क्रिया है। तो मेरे प्यारे मित्रों, मेरे भावी अध्यापक अध्यापिकाओं, शिक्षक बंधुओं, स्टर्न के अनुसार खेल क्या है? तो स्टर्न के अनुसार खेल एक ऐच्छिक और आत्म नियंत्रित किया है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या दिया गया है देख लेते हैं स्क्रीन पर। एक समावेशी स्कूल विद्यालय के बारे में बात कर रहा है दोस्तों। एक समावेशी स्कूल जो है विद्यार्थियों की क्षमताओं की परवाह किए बिना सभी छात्रों के अधिगम परिणामों में सुधार करने के लिए या छात्रों के बीच विभेद करता है, विशेष बच्चों के लिए कम चुनौतीपूर्ण लक्ष्यों करता है, या विकलांग छात्रों के अधिगम सुधार करने के लिए विशेष रूप से प्रतिवाद है, या अक्षमता के अनुसार छात्रों की सीखने की जरूरतों का फैसला करता है। तो एक समावेशी स्कूल क्या करता है दोस्तों? कोई भी एक समावेशी स्कूल होता है, स्कूल है, लेकिन जब वह समावेशी स्कूल बन जाता है तो विद्यार्थियों की क्षमताओं के परवाह किए बिना सभी छात्रों के अधिगम परिणामों में सुधार करने के लिए क्या करते हैं? प्रेरित करते हैं। ठीक है, उनको प्रेरित करते हैं। आपका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, लड़कियों में बाह्य परिवर्तन किस अवस्था में होने लगता है? शैशवावस्था में, बाल्यावस्था में, किशोरावस्था में या आपके प्रौढ़ावस्था में? तो राइट ऑप्शन नीचे कमेंट बॉक्स में सभी मेरे प्यारे मित्र बताएंगे। तो लड़कियों में बाह्य परिवर्तन किस अवस्था में होने लगता है? तो राइट ऑप्शन आपका सी के साथ जाएगा, किशोरावस्था में। अगला प्रश्न देख रहे हैं दोस्तों, क्या दिया गया है? समाजीकरण का अर्थ क्या है? सामाजिक मानदंडों का कठोर रूप से पालन करना, समाज में समायोजित होना या सामाजिक मानदंडों से विद्रोह करना या सामाजिक विविधता को समझना। मेरे प्यारे मित्र, इसी प्रकार के प्रश्न आएंगे जिन्होंने टीटी एग्जाम क्वालिफाइड किया है या एग्जाम सेंटर में बैठे हैं, प्रश्न को अटेंड किए हैं, उनको पता है इसी प्रकार के प्रश्न आए थे और आप लोग वहाँ पर क्या है क्वालिफिकेशन यानी कि सिलेक्ट नहीं हो पाए थे। तो इस बार पूरी तैयारी चल रही है दोस्तों सिलेक्शन की। ठीक है, सभी मित्रों को जय हिंद। एक बार वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिएगा। तो समाजीकरण का अर्थ क्या होता है? तो समाजीकरण का अर्थ क्या हो जाएगा दोस्तों? समाज में समायोजित होना। समाजीकरण का अर्थ होता है जो समाज होता है उस समाज में जो व्यक्ति समायोजित हो जाता है वही आपका समाजीकरण कहलाता है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यदि किसी बालक की शारीरिक आयु 10 वर्ष है तथा मानसिक आयु 13 वर्ष है तो उसकी बुद्धि लब्धि क्या होगी? तो सभी लोग जानते हैं आईक्यू का फटाफट हमें क्या करेंगे, एम ए आपका कितना दिया हुआ है, मानसिक आयु 13 दिया हुआ है, वास्तविक आयु यानी शारीरिक आयु 10 वर्ष दिया है और मल्टीप्लिकेशन 100 करेंगे और हम हमारा क्या आएगा 13 गुणे 10 करेंगे 130 हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों, आंसर आएगा। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। बच्चे द्वारा संकल्पना निर्माण के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो संकल्पना के निर्माण में बताना है। संकल्पनाएं संवेगात्मक रूप से सुव्यवस्थित होती हैं। संकल्पना विकास की एक निश्चित संरचनात्मक व्यवस्था होती है। संकल्पनाओं की प्रकृति पदानुक्रमिक नहीं होती है। ये संकल्पनाएं व्यक्तिगत नहीं होती हैं। तो बच्चे द्वारा जो संकल्पना निर्माण है उसके संबंध में कौन सा कथन सही है दोस्तों? वह संकल्पनाओं की प्रकृति पदानुक्रमिक नहीं होती है। तीसरा ऑप्शन सही दिया गया है। तो बुद्धि के प्रकार बताना है। बुद्धि के प्रकार अमूर्त बुद्धि होती है, सामाजिक बुद्धि होती है, गामक या यांत्रिक बुद्धि होती है, या ये सभी हैं दोस्तों। तो ये बुद्धि के प्रकार जो है आपका दिया गया है। राइट ऑप्शन आपका फोर्थ ऑप्शन होगा कि बुद्धि के प्रकार आपके अमूर्त रूप में होती है, सामाजिक बुद्धि भी होती है, गामक और यांत्रिक बुद्धि, ये सभी आपके बुद्धि के प्रकार हैं। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है दोस्तों, प्रश्न है कि संवेगात्मक रूप से अभिप्रेरित बच्चों की मुख्य विशेषता क्या होती है? तो संवेगात्मक रूप से अभिप्रेरित बच्चों की जो मुख्य विशेषता होती है कि उनका अति प्रतिक्रियात्मक स्वभाव होता है, उनका अंतर्मुखी स्वभाव होता है, अपने विचार प्रकट करने का उनका संतुलित तरीका होता है, या उनका विषादग्रस्त व्यवहार होता है। तो संवेगात्मक रूप से अभिप्रेरित जो बच्चे होते हैं उनकी जो मुख्य विशेषता होती है कि अपने विचार प्रकट करने का उनका एक संतुलन तरीका होता है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। उम्मीद है दोस्तों आप एक हर एक प्रश्न को अच्छे तरीके से अटेंड कर पा रहे होंगे और वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, क्योंकि पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों माँ सरस्वती से अभिनंदना प्रार्थना है, सुबह शाम प्रार्थना कि आप लोगों का सिलेक्शन हो, आप लोगों को जब जो सपना है दोस्तों वो पूरा हो। दोस्तों प्रश्न है कि सात वर्ष की आयु कोई बच्चा है, सात वर्ष की आयु के पहुंचते पहुंचते एक सामान्य बालक का जो है शब्द भंडार लगभग कितना हो जाता है? एक हज़ार शब्द, ठीक है, छः हज़ार शब्द हो जाता है, ग्यारह हज़ार शब्द हो जाते हैं, या सोलह हज़ार शब्द हो जाता है। तो राइट ऑप्शन बताएंगे नीचे कमेंट बॉक्स में सभी लोग। वैसे राइट ऑप्शन भी होगा छः हज़ार शब्द तक हो जाता है, लेकिन आप लोग भी अपना ओपिनियन बना बता सकते हैं ऑप्शन में कि इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। ठीक है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, पुनर्बलन का सिद्धांत किससे संबंधित होता है? पावलोव से संबंधित है, थॉर्नडाइक से संबंधित है, कोहलबर्ग से संबंधित है, या आपके स्किनर से संबंधित है? तो सभी लोग जानते हैं पुनर्बलन का सिद्धांत आपके दोस्तों पावलोव से संबंधित है। पावलोव ने कुत्ते पर प्रयोग किया था। ठीक है, तो पुनर्बलन का सिद्धांत है। और मनोविज्ञान का आपको प्लेलिस्ट मिलेगा, वहां पे आपके पावलोव, थॉर्नडाइक हर एक कंसेप्ट आपको वीडियो पार्ट वाइज मिलेंगे, जहां से प्रश्न आपके भर भर के पूछे जाते हैं। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देख लेते हैं।
बालक के समाजीकरण का प्राथमिक घटक क्या होता है? जो बालक होता है उसके समाजीकरण का प्राथमिक घटक क्या होगा? सभी लोग कमेंट करेंगे, ठीक है। बालक की जो है समाजीकरण का प्राथमिक घटक होता है, परिवार होता है, राजनीतिक दल, विद्यालय होंगे या विद्यालय होगा या क्रीड़ा स्थल यानी कि खेल का मैदान। तो बालक के समाजीकरण का जो प्राथमिक घटक कोई और नहीं होता है, वह क्या होता है? अब देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया गया क्रीड़ा स्थल होता है, क्या सही है? बालक के समाजीकरण का प्राथमिक घटक क्या होता है? नीचे कमेंट करेंगे कौन सा है, यहाँ पे आपका गलत दिया गया है, ठीक है, क्या होगा? तो देखिए दोस्तों यहाँ पे राइट ऑप्शन आप लोगों को होगा। आप लोग जानते हैं कि बालक के समाजीकरण जो प्राथमिक घटक है उसका परिवार होता है, ठीक है। परिवार में माता पिता भाई बहन आ सकते हैं, ठीक है। तो बच्चा जो है बालक समाजीकरण का प्राथमिक घटक उसका परिवार होता है, भाई बहन माता पिता। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, यहाँ पे क्रीड़ा स्थल सही। तो दोस्तों आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकसित करने का सर्वाधिक उचित तरीका क्या होगा? आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं शिक्षक बंधु हैं, तो आप लोग बताइए अगर बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास करना हो तो आपके अनुसार उचित तरीका क्या होना चाहिए? कि प्रातःकालीन सभा में बच्चों को नैतिक उपदेश देना, या विद्यार्थियों के सामने एक परिस्थिति रखना और उस पर निर्णय लेने के लिए कहना, या शिक्षक एवं बड़ों द्वारा नैतिक मूल्यों को प्रदर्शित करना, या विद्यार्थियों को नैतिकता और अनैतिकता के बीच में जो है अंतर करना सिखाना। तो बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकसित करने का जो सर्वाधिक उचित तरीका होगा वह क्या होगा? राइट ऑप्शन जाएगा कि शिक्षक एवं बड़ों द्वारा नैतिक मूल्यों को प्रदर्शित करना, ठीक है। तो राइट ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और अंतिम आपका प्र, प्र, इस प्रैक्टिस सेट का अंतिम प्रश्न है, तीसवां प्रश्न है कि व्यक्तित्व विभिन्नता के कारण होते हैं। तो जो व्यक्ति होते हैं उनके भिन्नता के कारण आनुवंशिकता का प्रभाव होता है, वातावरण का प्रभाव होता है, या शारीरिक और मानसिक विचारों का प्रभाव होता है, या इन सभी का प्रभाव होता है। तो वैविक जो व्यक्तियों में भिन्नता होती है उनका कारण होता है दोस्तों आनुवंशिकता का प्रभाव का कारण भी होता है, कुछ वातावरण का होता है और कुछ शारीरिक और मानसिक विचारों का प्रभाव होता है। तो इन सभी का प्रभाव के कुल मिलाकर आपके व्यक्तिगत भिन्नता का कारण होता है, ठीक है। तो राइट ऑप्शन आपका फोर्थ हो जाएगा। दोस्तों ये क्लास आपको कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों शिक्षा को सपोर्ट कर लिए एक बार दिल से चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और प्ले लिस्ट में जाइए, हर एक प्रश्न हर एक कंसेप्ट आपके सिलेबस एग्जाम पैटर्न पर है, क्योंकि सिलेक्शन स्वरूप पर ही। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं, धन्यवाद सभी का, वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों। पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है, जय हिंद।